तीन व्रक्ष पित्रों के तुल्ले हैं पहला जम के बोलिए पीपल दूसरा बट व्रक्ष तीसरा बेल पत्री का व्रक्ष तीन पीपल के व्रक्ष में बावन हज्जार ब्रहमन एक साथ निवास करते हैं इसलिए पित्र तुल्ले हैं बट व्रक्ष ब्रह्मा जी के मस्तक से बना इसलिए पित्र तुल्य है और बेल पत्री का व्रक्ष माता पारवती जी के अश्रू से बना जब आसु गिरे थे माता जगजन्नी जगदंबा पारवती के उस समय पर पित्र लोक में हल्चल उत्पन हो गई थी हमारी नातिन की पित्रों की नातिन इसकी असुरू कैसे गर गए पारवती जी ने कहा यासु नहीं मेरा उन्य भात प्रगट करती हूं बेल पत्री के रूप में तो पित्रों ने वर दिया था कि ये बेल पत्री का ब्रक्ष हमारा आश्रवाद है इसके नीचे अगर कोई दीप लगाता है शिव को इस पर्ष कर चड़ाता है उसके पित्रों की शांती होगी हम स्वयमुंत को आश्रवाद देने के लिए